हाङलो डिफ्एंस ऐस्परेंट आज की वीडियो भात करेंगे आर्मी नर्सिंग अस्टांट्त एयर रोइस वेकेंजी का लीच्त देखेंगे कियाल इसकी कीक्त estherment पते बीच्शान कमें सुरूप से रिचीछ supportivekal प्रेट के बाद दी जाती है या उससे पहले दी जाता या कितनी साल ले लगबग हमें मिलेगा तो इसका जो कन्फूजन इसलिए आ रहा है क्योंकि ट्रेनिंग सेडूल अभी चेंज कर दिया गया नर्सिंग आशिश्टान का 29 मंत का ट्रेनिंग सेडूल है अभी 29 महीन है का जो क्लास 3 जो एपग्रेडेशन काडर बोलते हैं उसको अभी ट्रेनिंग में सामिल कर दिया है तो इसके बाद में डीटेल्स में मैं आपको समझाओंगा ध्यान से देखना वीडियो अगर आप चैनल में नहीं हो लगता है यह ट्रेनिंग कंप्लिट हो जाते हैं गरत सिंद्न और सारा चीज नहीं में नर्सिंग असिस्टंत बाराएं बात करें यहां पर सभी का सेम रहता है चाहिए Army हो, Navy हो या फ्रोस हो तीन हो के सेम रहता है advanced training में अलग-अलग होता है मान लिजए मैं technical entry हूं तो मैं advanced training में technical entry with physical activity करूंगा अगर मैं nursing assistant के entry हूं nursing assistant के training के साथ मुझे जो trade मिला है उसकी training के साथ physical activity, drill सारे चीज़ करूंगा यह नहीं कि सिफ only में ट्रेड मतलब यह हो गया कि मैं जाके सिफ ट्रेड टेस्ट में पढ़ाई लिखाई करूंगा मिलिट हॉस्पिटल में जाओंगा वहां पर सीखूंगा बाकी कोई भी फिजिकल एक्टिविटी जब तक आप आर्मी में सर्विस कर रहे हैं फिजिकल एक्टिविटी आपके साथ रहे गाई रहेगा यह आप माइंड में क्लियर कल लीजिए तो यहां पर आपको अगर यह बेसिक और एड्मास ट्रेनिंग आप समझ गए तो आगे बढ़ते हैं आभी फिलाल जो 29 महिने का ट्रेनिंग शैडूल दे उसको इस पर का नर्सिंग आशिस्ट安्ट बेसिक ट्रेनिंग होता है सोरी यहां पर आपको नर्सिंग आशिस्टां का बेसिक का काम एकुपिमेंट के बादे में थोड़ा बहत नॉलिज दिया जाएगा उसके बाद जो पहले जो होता था अधावangen refusing ट्रेनिंग इसके बाद आपको जब तक आप ट्रेइंग कंप् consumers करके शपत अंहीं करते हो सफसमाद में आना Ama इक सल्जर कर दरा कोई भी चोड लगता करों अब कोइड तक एक सोलजर Smith की veterory नहीं मिल yht तो ठीजान से जब बियाब ट्रेइनिंग के लिए जा रहे हो या करने मिलका सब्सक्राइब लिए आपको एक soldier की तरह treat किया जाएगा, सारे घरबालों को जितने भी compensation है, पैसे हैं, insurance है, सारे claim आपको मिलेंगे और एक soldier का दर्जा मिलेगा, लेकिन training के time में अगर आपको ऐसे कुछ हासा हो जाता है, या passing out prayer से कोई हासा हो जाता है, तो आपको कोई भी benefits नहीं मिलेगा, तो ध्यान से training करना, बढ़िया से महनल से training करना और खुद की ध्यान रखना, साथ में अपने साथियों का भी ध्यान रखना, चलिए, यहाँ पर अगर मैं nursing assistant की बात करो, तो आपका हो गया, यह 9 महिना का training हो गया, उसके बाद आपका 1,5 महिना उहाँ पर लग जाता है, आपकी passing out prayer, आपकी squadron का अगर complete हो जाए, यह नहीं कि आपका एक बार में passing out prayer हो जाए, और कैसे आपकी काम करेंगे, यह आप एक उस दिन बर्दी पेहने के like हो जाते हो, ठीक है, उस दिन, तो इसी साब से हम 10 महिना calculate करके यहाँ पर चलेंगे, हमारा 10 महिने में P.O.P. प्रेड होगा, तो ट्रेणिंग में कितना पैसा हमारा मिलता है, ट्रेणिंग में हमारे को मिल रहा है अभी 12,100 रुपे, जिसको हम stipend के नाम पे जाना जाता है, क्या बोलते हैं stipend, यह 12,100 रुपे आपकी fix नहीं है, आपको हर मेना 30,000 की starting permit मिलता है, नर्सिंग अर्सिस्टेंट में, जिसम आपने पहले जैसे होता था, छे मैने के ट्रेणिंग किया, यहां पर आप भाग गए, ठीक है, आप भगवड़े होगे, सेना से भाग गए, तो आपने जितने बुलेट्स खर्चा किया, जितने राशन फॉस की खाया आपने, उसके बाद जितने आपने उनकी क्लॉथे गौबर्मेंट के तरफ से मिलता है, उसकी खर्चा कौन देगा, एक सोल्जर को बेसिक ट्रेनिंग करवाने के लिए, सिक्स मंद का ट्रेनिंग करवाने के लिए, समसे कम 26 लाग रुपिया का खर्चा होता है, ठीक है, तो यहां पर 26 लाग का कुछ ना कुछ उनके पास बच तो इसलिए आपका जो बाकी का 18,000, क्योंकि 30,000 आपका प्रेमेंट मिल रहा है, 12,000 आपको मिली रहा है, तो 18,000 आपकी बचिया, तो यह 18,000 आपके जिस दिन P.O.P. हो जाता है, उसकी 3 महिने के बाद, एक 90 देज का पिरियोड होता है, यह नहीं कि मैं बिलकुल 90 देज बो तो टोटल 10 महिने का आपने ट्रेनिंग लिया था, 18,000 के हिसाब से 1,80,000 आपका एक साथ आएगा, यह कब आएगा, आपकी पोस्टिंग जाने के बाद, तीन महिने के बाद आजाएगा, मतलब पासिंग आट पर 10 महिने में हुआ, मतलब उसके बाद 14 महिने में आपका यह प्रेमेट आएगा 1,80,000 लेकिन आप बोलो के सार यह जो चार महीने का यह कब आएगा यह फिर दोबरा आएगा आपका पे जो चार महीने का आपका बच्चा होगा यहाँ पर जैसे आपका बताए हो अगर आपने वीडियो पूरा देखा है तो तो 35,000 रुपया आपकी पर मन्त आएगा उसके साथ other facilities भी आपके साथ जूड़ जाएगा अगर आप ऐसे session पर लाइक जामू एंड कश्मीर सियाचिन ग्लेश्यर यहाँ पर आपका क्या है अलाउंस बढ़ जाता क्योंक और आपकी स्टार्टिंग सालरी कहीं कि अगर कश्मीर में वह तो 55,000 से 60,000 भी चला जाता है ऐसा कुछ जरूरी नहीं कि 35,000 ही रहेगा तो मेरा समझाने का मतलब यह है आपकी जो सालरी है पहले से एक दिन जिस दिन आपने जोइन के ना उसी दिन 30,000 हो चुका है इसलिए क काटने के बाद आपको 1,80,000 एक साथ दे देगा उसके बाद आगले महिने से आपका 10 महिने से ग्याराव महिने से आपका स्टार्टिंग कर देगा 35,000 आपकी एककाउंट में ठीक है समझगे यह आपकी क्लियर हो गया जो आपने पूछा था है इंडियन आम फोसे चैनल नहीं करता है ना कि टोटल वेकेंसी करता है लेकिन एस पर सोसे एस पर माई एक्स्काइबर आपको बताता हूं 2023 में जो यह निकला था एकप्रिल में जो आपका पोस्ट है लगभव 800 से 830 की आपको पोस्ट है आपकी पूरा ओल इंडिया वेसिस पर आपको पता होगा अग कर दिया जाता है कि स्टेट वाइस कट अप रहेगा जिसी साफ से उनकी बंदे बन रहे हैं मालीजे यह दो स्टेट ले ले लेते ताकि आपको यहां पर समझ में आगा एक लेलिया मैंने उत्तर प्रदेश एक लेलिया ओरिश्या यह जो बोर्ड डिसाइड करता है पिछले लेना यूपी का 200 पोस्ट निकलेगा और ओडिशा का 100 पोस्ट निकलेगा क्योंकि जिस स्टेट से जितने बंदे जाते हैं पेंशन उसी इसाफ से उनको अलेट किया रहता है बाकी CRPF BASF में क्या ही हो पारेमिलिटरी फोसस में वह बिल्कुल रिविल करता है कि इतना मेरा जा रहे हैं इतना जा रहे हैं इसी साफ से स्टेट वाइज निकलता है ये भी सेम प्रोसेस है लेकिन ये रिविल नहीं करता आदमी एक बहुत सिक्रेट में काम करते तो ये चीजे डिश्टरबंस ना हुए के एक स्परेंट के लाइफ में इसलिए ये चीजे रिविल नही 200 बंदे हो रहे मेरा cutoff है 120 यहां क्या करेगा यूपी में जो भी बैठा होगा जैड़ारो में जोनल रिकूर्टिंग ओफिसे वो जितने ARO में सीट होगा उनको बता देगा 120 के उपर जिस भी ARO में जितने भी बंदे रखे माल लिजे इसकी अंडर में 3 ARO है यहां पर यह बोलेगा UP वाला में में कितना है 120 से उपर यह बोलेगा 120 हैозможно इसको बोलेगा तरह पास कितना है मेरे पास 60 mist DFANG Tiri मेरे डोस में 20 यहां पर इसे लिए यहां पर क्या होता है AROI SIT VACCY में वह आते हैं आप पूछते रहते हो न सर्थ इस ARO में इतने स्वॉट लिस्टेट हुए उसमें उतना क्यों सर्थ अलग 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 वेकिंसी क्यों आ रहा है इसमें सर 5 ले रहा है उसमें 25 क्यों ले रहा है क्योंकि उस एरू के जो बंदे हैं वो ज्यादा थोड़ा से टेलेंडेड है जिन्होंने 120 को पर स्कोर किया है इसलिए उनको कट अप के देद ले लिया समझ गई यहां पर यूपी सर 60 बंदे हो रहे है 110 में 90 हो रहे है 105 में 100 से उपर हो रहे है 106 में 100 के असपर ही हैं कैंडिड़ेट एक दो पोस्ट कम ज्यादा भी हो सकता है कोई जरूवी नहीं है ठीक है बोला 105 करेगा तो तेरा कितना cut-up पा रहा है मतलब 100 बंद हो रहे हैं बोला 102 ठीक है बोला तु ले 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 बोला तो 105 का उसने कट-up यहां पर ठोक दिया ओडिश्या की जो बोर्ड होगा इननामी की जोनरल लिकूडिंग जहां पर भी होगा कि ओडिश्या का cut-up 102 है उसकी अंडर में सेम जैसे मालीजे कट-up यहां से बोलेगा भई तुम लोग aeroize list निकलो अपने 105 के ओपर कितने बंदे हैं किस किस का कितने बंदे हैं निकल दिया यहां पर इसका निकल दिया होना 100 है क्योंकि उन्यों ने पहले यह calculate कर लिया अगर हम 105 के ओपर जा रहे है उडिश्या में तो हमारे 100 बंदे हो यह बुलेगा मेरा 10 यह बुलेगा मैरा 50 इसे कर गें जितने में 105 के उप़र जिन जिन लेड़कों को होगा वहाँ पर उनको cut off ले लेगा, इस इसाफ से क्या है merit list बन गया, आपकी ARO is merit list निकाल लेगा, इसका ARO का यह personal लिखा लेगा, इसके यह personal लिखा लेगा लेकिन vacancy कहा से आ रहा है, central state से आ रहा है बिल्कुल, ठीक है state wise vacancy, लेकिन इसका एक trick है ओर trick है कि sort listing अगर वो आप मुझे comment करके बताएंगे, और आप ARO बताएंगे दो चीज़ा आपको मेरे को बताना पड़ेगा, आपकी sort listed candidate कितने है, जो rating में उसके बाद, आप कौन से ARO के है और state तो मैं पता करी लोगा, अगर आप state लिखते हैं तो बहुत अच्छी बाद है आपका अगर आप ये मुझे नीचे comment करके बताएंगे तो मैं आपको exact number तो नहीं बता सकता कि 100 post है, लेकिन आपको Azure के साथ 100% ये बता सकता हूँ कि 98 या फिर 102 post है, मतलब एक दो post का फरक होगा, मुश्किल से 99% chance से ये ही होगा 1% chance उपर नीचे हो सकता है लेकिन अगर आप मुझे ये तीनों चीज़ों कमेंट करके बताएंगे, अगर आपको ये doubt हो रहा है, cut up भी कितना जाएगा उसके भी doubt हो है, नीचे comment कर लाना, मैं आपको reply कर दूँगा, बता दूँगा, बहुत लोगों ने मुझे comment किया, मैं सीधा बोलता हूँ कि आप uniform सिलवा लो, इसका मतलब उनकी confirm है seat और वो अभी tensor लेने की ज़रुद नहीं, उन्होंने सिफ physical निकालना है, और सीधे लखनाव center में पहुंच जाना है, 9 महिने के training के लिए, I hope इस वीडियो में आपको बहुत value मिलागा, कुछ जाने के लिए, सिखने के लिए मिला होगा, वीडियो को like करके जाना, और आपनी कोई भी doubt है, नीचे comment करना मिलते हैं, next topic में जाएं, happy uniform